इन उपायों से प्रसन्न करें गणपति को, पूरी होगी हर मनोकामना। नंबर एक, हरी चीज़ों से गणपति को विशेष प्रेम है, इसलिए अगर आप बप्पा की पूजा करें तो हरे रंग की चीज़ ज़रूर रखें। साथ ही अर्पित करते समय भी उन्हें हरे रंग की चीज़ दें। नंबर दो, दूर्बा की ग्यारह या इक्कीस गांठ भगवान गणेश जी को समर्पित करें। ये उपाय करने से शुभ फल आपको जल्दी ही मिलेगा और मनचाही मुराद भी पूरी होगी। नंबर तीन, हरा चारा गाय को खिलाएं। आपके घर के सारे कलेश और मनमुटाव ऐसा करने से दूर हो जाएंगे। साथ ही सुख शांति और समृद्धि घर में बनी रहेगी। नंबर चार, अगर आपकी संतान के विवाह में अड़चन आ रही है या मनचाहा रिश्ता नहीं मिल रहा है तो गणपति को प्रसाद के साथ मेहंदी चढ़ाएं। उस मेहंदी को अपनी कन्या या पुत्र के हाथ में लगाएं। विवाह में आने वाली बाधाएं समाप्त होंगी और गणपति की कृपा से मनचाहा जीवन साथी मिलेगा। नंबर पाँच, केसरिया सिंदूर गणेश जी को समर्पित करें। सारी परेशानियां और संकट ऐसा करने से दूर हो जाएंगे। नंबर छः, हरी मूंग का दान ज़रूरतमंदों को दें। आपके संबंधों में जो खटास आई है वह ऐसा करने से दूर हो जाएगी। नंबर सात, सात साबुत कौड़ियाँ और एक मुट्ठी हरा खड़ा मूंग लें और उसे हरे कपड़े में दोनों को बांध दें। फिर किसी ganpati ji के मंदिर की सीढ़ी पर चुपचाप उसे भोर के समय रख दें। सारी बाधाएं समाप्त होंगी। नंबर आठ, बप्पा को मोदक का भोग लगाएं। ध्यान रखें, भोग लगाए मोदक को खुद की जगह दूसरों को खिला दें। नंबर नौ, सवा किलो हरी मूंग की दाल एक हांडी में रखें और सवा किलो नमक दूसरी हांडी में भरकर रख दें। उसके बाद अपने घर की रसोई में इन दोनों हांडियों को रख दें। घर में आकस्मिक संकट ऐसा करने से नहीं आएंगे। नंबर दस, राहु की समस्या अगर आपको है तो इसके लिए एक नारियल सिर के पास बुधवार की रात को रखकर सो जाएं और फिर उसे गणेश जी के मंदिर में कुछ दक्षिणा के साथ अगले दिन चढ़ा दें। इसके साथ आप vighnharta गणेश स्त्रोत का भी पाठ कर लें। नंबर ग्यारह, गणेश चतुर्थी के दौरान भगवान गणेश की पूजा अर्चना कर उन्हें सिंदूर अर्पित करना चाहिए। साथ ही उनके पैरों और माथे पर भी सिंदूर लगाना चाहिए। उसके बाद उस सिंदूर को अपने माथे पर लगाएं। ऐसा करने से आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा।
नंबर बारह, गणेश जी को खुश करने का सबसे सस्ता और आसान उपाय दूर्वा अर्पित करना है। दूर्वा गणेश जी को इसलिए प्रिय है क्योंकि दूर्वा में अमृत मौजूद होता है। गणपति अथर्वशीर्ष में कहा गया है कि जो व्यक्ति गणेश जी की पूजा दूर्वांकुर से करता है वो कुबेर के समान हो जाता है। गणेश जी को कम से कम 21 दूब, दो शमी और दो बेलपत्र चढ़ाया जाता है। तो ये हैं कुछ उपाय जिन्हें आप गणेश चतुर्थी के दौरान करके vighnharta को प्रसन्न कर सकते हैं।